हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dipankar, welcome to photography tips Hindi. और इस वीडियो में मैं Nikon Z6 Mark II के मेनू के अंदर यहाँ पे जो playback menu, photo shooting menu, movie shooting menu, custom settings menu, setup menu और रिटच मेन्यू और इन सारे मेन्यूज के अंदर आपको जो जो सारे सेटिंग्स या ऑप्शंस आपको देखने को मिलता है उन सारे सेटिंग्स को या ऑप्शंस को मैं एक एक करके विथ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल आपके साथ डिस्कस करूंगा और आपको बताऊंगा कि आपके लिए कौन कौन सा सेटिंग्स बेस्ट रहेगा। अगर आप कोई भी निकॉन का Z series का Mirror less camera यूज़ करते हो तो ये वीडियो आप देख सकते हो, क्योंकि इन सारे कैमरास में ज़्यादातर सेटिंग्स ऑलमोस्ट 98 या 99% सेटिंग्स आपको सेम ही देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये वीडियो बहुत ही लंबा होगा तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे सेटिंग्स का टाइम स्टैम्प दे दिया है और आप वहाँ पे जाके बहुत ही आसानी से किसी भी सेटिंग्स में से स्किप या जंप कर सकते हैं, या आप वहाँ पे जाके पर्टिकुलर कुछ सेटिंग्स को भी उस टाइम स्टैम्प के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मेनू के अंदर आपको जो फर्स्ट मेनू देखने को मिलता है वो है PLAYBACK MENU और PLAYBACK MENU के अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है वो है Delete. तो बेसिकली आप सभी जानते हैं कि इस ऑप्शन पे आके आप आपके कैमरा में या आपके कैमरे के मेमोरी कार्ड में से इमेज को Delete कर सकते हैं। तो यहाँ पे Delete के अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है वो है सिलेक्टेड इमेजेस, यानी कि यहाँ पे आके आप आपके मेमोरी कार्ड में से आप पर्टिकुलर इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद उसको Delete कर सकते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप आपके मेमोरी कार्ड में से सारे इमेजेस को आप यहाँ पे देख पाएंगे और आप इन सारे इमेजेस में से स्विच करने के लिए आपको मल्टी सिलेक्टर में left right up down button को आपको प्रेस करना पड़ेगा और इन सारे इमेजेस में आप जो इमेज Delete करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करने के लिए आपको जूम आउट बटन को प्रेस करना पड़ेगा। आप यहाँ पे चूज करने के टाइम जूम इन बटन को प्रेस करके उस इमेज को बढ़ा करके भी देख सकते हैं और इस तरह से मल्टीपल इमेज को जूम आउट बटन को प्रेस करके सिलेक्ट करने के बाद जब आप ओके बटन पे प्रेस करेंगे और उसके बाद येस पे प्रेस करेंगे तो आपका वो सारे इमेजेस Delete हो जाएगा। यहाँ पे Delete के अंदर आपको जो सेकंड ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो है images shorts on selected dates, यानी कि यहाँ पे आके आप किसी पर्टिकुलर डेट का उस डेट को सिलेक्ट करके आप उस डेट का सारे इमेजेस को आप एक साथ Delete कर सकते हैं। और यहाँ पे इसके बाद जो थर्ड ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है वो है ऑल इमेजेस, यानी कि यहाँ पे आके आप आपके कैमरा का करेंटली Playback folder का सारा इमेजेस को आप एक साथ Delete कर सकते हैं, पर यहाँ पे आपका जो प्रोटेक्टेड इमेजेस है वो Delete नहीं होगा। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है Playback folder. तो बेसिकली जब आप आपके कैमरा में फोटोज़ या वीडियोस को प्ले करते हो तो उस टाइम आप कौन कौन सा फोल्डर्स का इमेजेस या वीडियोस को आप देखना पसंद करेंगे, आप यहाँ पे आके उसको सेट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको तीन अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो first option N Z six two में अगर आप सेट करके रखते हैं तो इस Nikon Z6 Mark II द्वारा क्रिएट किया हुआ जो सारे फोल्डर्स है, अब जब प्ले करेंगे तो उन सारे फोल्डर्स का इमेजेस या वीडियोस ही आप देख पाएंगे।
अगर आप यहाँ पे इसका सेकंड ऑप्शन ऑल पे सेट करके रखते हैं तो आपके एसडी कार्ड में अगर कोई दूसरा कैमरा में क्रिएट किया हुआ फोल्डर्स में इमेजेस है तो आप उस इमेजेस को भी आप इस कैमरा में देख पाएंगे। और यहाँ पे अगर आप इसका थर्ड ऑप्शन करेंट पे सेट करके रखते हैं तो इस कैमरा में क्रिएट किया हुआ जो करेंट फोल्डर है सिर्फ उस फोल्डर का इमेजेस या वीडियोस ही आप कैमरा में देख पाएंगे। तो मैं यहाँ पे आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको ऑल पे सेट करके ही रखिए। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है Playback display options. तो बेसिकली फ़ोटो लेने के बाद आप जब उस फोटो को रिव्यू करते हैं तो उस फोटो के साथ साथ आप कैमरा में मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करके उस फोटो का क्या क्या इन्फॉर्मेशन आप देखना पसंद करेंगे आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप हर ऑप्शन को आप मल्टी सिलेक्टर में राइट बटन को प्रेस करके आप चेक या अनचेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है फोकस पॉइंट, अगर आप इसमें चेक करके रखते हैं तो जब आप फोटो लेने के बाद उसको रिव्यू करेंगे और मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो आपका फोकस पॉइंट कहाँ पे था वो आप स्क्रीन में देख पाएंगे। यहाँ पे इसका सेकंड ऑप्शन अगर आप एक्सपोजर इन्फो पे सेट करके रखते हैं तो इमेज लेने के बाद जब आप आपका इमेज को रिव्यू करेंगे और आपका मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो उस फोटो का शटर स्पीड, एपर्चर, आईएसओ और कैमरा मोड आपका स्क्रीन में शो होगा। यहाँ पे इसका थर्ड ऑप्शन अगर आप हाइलाइट्स पे चेक करके रखते हैं तो इमेज लेने के बाद जब आप उसको रिव्यू करेंगे और मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो आपका इमेज का जो हाईलाइट पार्ट है वो ब्लिंक करेगा। यहाँ पे इसके बाद जो ऑप्शन है आरजीबी हिस्टोग्राम, तो अगर आप इसमें चेक करके रखते हैं तो फोटो लेने के बाद जब आप उसको रिव्यू करेंगे तो आप उस इमेज का आरजीबी हिस्टोग्राम देख पाएंगे। यहाँ पे इसके बाद जो ऑप्शन है वो है शूटिंग डेटा, तो अगर आप इसमें चेक करके रखते हैं तो फोटो लेने के बाद जब आप उसको रिव्यू करेंगे और आपका मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो आप आपका उस इमेज का सारे मेजर और माइनर शूटिंग डेटा आप स्क्रीन में देख पाएंगे। यहाँ पे इसके बाद जो ऑप्शन है वो है ओवरव्यू, तो अगर आप इसको ओवरव्यू में चेक करके रखते हैं तो Image Review करने के टाइम जब आप मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो आपका उस इमेज का जो सारे मेजर डेटा है आप स्क्रीन में वो देख पाएंगे। और यहाँ पे जो लास्ट ऑप्शन है वो है नॉन इमेज ओनली, यानी कि जब आप आपका इमेज को रिव्यू करते हैं तो इमेज के साथ साथ नीचे उस इमेज का folder name, file name, date, resolution ये सब कुछ आपको नीचे देखने को मिलता है। पर, पर अगर आप इसको नॉन इमेज ओनली पे चेक करके रखते हैं तो रिव्यू करने के टाइम जब आप मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो आप फुल स्क्रीन आपका उस इमेज को देख पाएंगे। और अगर आप यहाँ पे सारे ऑप्शंस में चेक करके रखते हैं तो Image Review करने के टाइम आपका कैमरा में मल्टी सिलेक्टर में आप या डाउन बटन को प्रेस करके आप इन सारे डेटास को आप एक के बाद एक देख पाएंगे। तो बेसिकली आप यहाँ पे आपके ज़रूरत के हिसाब से ऑप्शंस को चेक करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है dual format recording PB slot, और इसके अंदर आपको दो ऑप्शन देने को मिलता है। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है XQD card slot और यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है वो है SD card slot. तो बेसिकली Playback करने के टाइम आप कौन से कार्ड स्लॉट का फ़ोटोज़ को या फोल्डर्स को आप पहले देखना या रखना पसंद करेंगे, आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है Image Review, और इसके अंदर अगर आप इसको ऑन पे सेट करके रखते हैं तो फ़ोटो लेने के बाद तुरंत वो फ़ोटो ऑटोमेटिकली आप आपके एलसीडी स्क्रीन में देख पाएंगे। यहाँ पे इसका जो सेकेंड ऑप्शन है वो है ऑन मॉनिटर ओनली, यानी कि यहाँ पे अगर आप सेट करके रखते हैं तो जब आप व्यू फाइंडर से शूट करेंगे तब ऑटोमेटिकली वो इमेज आपका स्क्रीन में नहीं आएगा, पर जब आप एलसीडी या मॉनिटर को यूज़ करके कुछ फ़ोटो खींचेंगे तब वो फ़ोटो ऑटोमेटिकली आप स्क्रीन में देख पाएंगे शूट करने के बाद। और यहाँ पे इसका जो थर्ड ऑप्शन है ऑफ पे अगर आप सेट करके रखते हैं तो फ़ोटो लेने के बाद वो फ़ोटो आपका एलसीडी स्क्रीन में नहीं आएगा, उसको प्ले या व्यू करने के लिए आपको कैमरा में Playback या प्ले बटन को प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पे आप इसको ऑन पे सेट करके रख सकते हैं, पर इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा बैटरी ड्रेन का इशूज़ देखने को मिल सकता है। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है आफ्टर Delete. तो बेसिकली आपका कैमरा के एलसीडी में आपका फ़ोटो को रिव्यू करने के टाइम जब आप कोई फ़ोटो को Delete करते हो तो उसके बाद आप किस ऑर्डर में फ़ोटो को देखना चाहते हो आप यहाँ से उसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है show नेक्स्ट, यानी कि Delete करने के बाद नेक्स्ट फ़ोटो show होगा। यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है वो है show प्रीवियस, यानी कि कोई भी फ़ोटो को Delete करने के बाद उसका प्रीवियस फ़ोटो show होगा। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है कंटिन्यूअस एज बिफोर, यानी कि आप जिस ऑर्डर में फ़ोटो को प्ले कर रहे हैं आप Delete करने के बाद उस ऑर्डर पे ही फ़ोटो show होगा। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है आफ्टर burst show. तो बेसिकली जब आप कंटिन्यूअस शूटिंग मोड में या burst मोड में एक सीरीज़ में बहुत सारे इमेजेस ले रहे हैं तो उस burst के बाद आप कौन सा इमेज देखना पसंद करेंगे आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे इसका first option first image in burst पे सेट करके रखते हैं तो जो burst मोड का फर्स्ट इमेज है वो आप जब प्ले करेंगे तो वो show होगा। और यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है लास्ट इमेज इन burst, यानी कि आप जब burst मोड में शूट कर रहे हैं तो जो लास्ट इमेज कैमरा कैप्चर किया था वो पहले डिस्प्ले होगा जब आप उसको प्ले करेंगे। पर दोस्तों यहाँ पे ये ऑप्शन तभी काम करेगा जब आप Image Review option को ऑफ करके रखेंगे। तो इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है Rotate tall. तो बेसिकली अगर आप यहाँ पे इस ऑप्शन को ऑन करके रखते हैं तो आपका कैप्चर किया हुआ इमेज आपको करेक्ट ओरिएंटेशन में आपका स्क्रीन में आपको देखने को मिलेगा। पर दोस्तों मैं यहाँ पे इसको ऑफ करके ही रखता हूँ, क्योंकि अगर आप मैं इसको ऑन करके रखूँगा तो यहाँ पे वर्टिकल इमेज वर्टिकली मुझको शो होगा वो यहाँ पे फुल स्क्रीन मुझे नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है Copy इमेजेस। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप अगर आपका कैमरा में दो मेमोरी कार्ड है तो आप एक मेमोरी कार्ड से दूसरे कार्ड में फ़ोटो को यहाँ पे आके कॉपी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है Slide show. तो यहाँ पे आके आप आपके कैमरा के अंदर ही आपका कैमरा का फ़ोटो या वीडियो से Slide show को प्ले करके आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है वो है इमेज टाइप, यानी कि Slide show के अंदर आप क्या क्या ऐड करना चाहेंगे आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। यानी कि आप यहाँ पे first option still images and movies को आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर सिर्फ यहाँ पे इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर सिर्फ यहाँ पे मूवी को सिलेक्ट कर सकते हैं, या आप बाय Rating भी आपका इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो है फ्रेम इंटरवल, यानी कि एक फ़ोटो या वीडियो प्ले होने के कितना टाइम बाद दूसरा फ़ोटो या वीडियो प्ले होगा आप उसका इंटरवल यहाँ से सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टार्ट पे आके आप उस Slide show को प्ले करके देख सकते हैं। और यहाँ पे PLAYBACK MENU के अंदर आपको जो लास्ट ऑप्शन देने को मिल रहा है वो है Rating. और यहाँ पे आके आप आपके कैप्चर किया हुआ इमेजेस को आप मल्टी सिलेक्टर में अप या डाउन बटन को प्रेस करके वन स्टार से फाइव स्टार तक रेट कर सकते हैं आपके हिसाब से। तो यहाँ पे PLAYBACK MENU के बाद आपको देखने को मिलता है PHOTO SHOOTING MENU, और इसके अंदर भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस या सेटिंग्स देखने को मिलता है। तो चलिए एक एक करके उन सारे सेटिंग्स को भी जान लेते हैं। तो PHOTO SHOOTING MENU के अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देने को मिलता है वो है Reset photo shooting menu. तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपके सारे PHOTO SHOOTING MENU के अंदर जो जो सेटिंग्स है उसको आप रीसेट करके फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट में सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है Storage Folder, और इसके अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देने को मिल रहा है वो है रीनेम। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपका Storage Folder को आपके हिसाब से रीनेम कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है वो है सिलेक्ट फोल्डर बाय नंबर, यानी कि यहाँ पे आके आप नंबर के हिसाब से आप फोल्डर को क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो है सिलेक्ट फोल्डर फ्रॉम लिस्ट, यानी कि आपके एसडी कार्ड में जो सारे फोल्डर्स है आप कौन सा फोल्डर में इमेज को स्टोर या सेव करना चाहते हैं यहाँ पे आके आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट पे ही रखता हूँ। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है File naming. तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपका इमेज फाइल नेम का फर्स्ट तीन डिजिट को आप आपके हिसाब से रीनेम कर सकते हैं, और यहाँ पे मैं इसको भी यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पे ही रखता हूँ। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है Primary slot selection. तो बेसिकली अगर आपके कैमरा में दो मेमोरी कार्ड, एक एक्सक्यू और एक एसडी कार्ड ऑलरेडी है, तो आप कौन सा स्लॉट को आप एज ए Primary यूज़ करना चाहते हैं आप यहाँ पे उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे Primary slot को सिलेक्ट करने के बाद आपका जो Secondary slot रहता है उसको आप कैसे यूज़ करना चाहते हो आप यहाँ पे Secondary slot फंक्शन पे आके उसको सेट कर सकते हो। तो इसके अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है वो है ओवरफ्लो, यानी कि Primary slot फुल हो जाने के बाद ऑटोमेटिकली इमेज Secondary slot पे सेव होगा। यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है वो है बैकअप, यानी कि यहाँ पे आप जो इमेज को कैप्चर करेंगे वो सेम फोटो दोनों स्लॉट पे ही सेव होगा। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो है रॉ Primary और जेपैक Secondary, यानी कि आपका जो रॉ इमेज है वो Primary slot पे सेव होगा और जो जेपैक इमेज है वो Secondary slot पे सेव होगा। तो बेसिकली मैं यहाँ पे इसको ओवरफ्लो पे सेट करके ही रखता हूँ। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है चूज इमेज एरिया, और इसके अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देने को मिल रहा है वो है F X thirty six into twenty four, यानी कि अगर आप यहाँ पे इसको सेट करके रखते हैं तो आपका image actual thirty six into twenty four M M F X format में आपका इमेज रिकॉर्ड होगा। यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है वो है D X twenty four into sixteen, यानी कि अगर आप इसमें सेट करके रखते हैं तो आपका इमेज क्रॉप हो जाएगा। और इसमें सेट करने का एक एडवांटेज भी है, आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा टेलीफोटो रीच भी ये देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है उसमें आप इमेज का एस्पेक्ट रेशियो one is to one में सेट कर सकते हो। इसमें आपको स्क्वायर वन इस टू वन का इमेज मिलेगा। और यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है वो है सिक्सटीन इस टू नाइन, यानी कि आप sixteen is to nine aspect ratio पे thirty six into twenty M M F X format में भी इमेज कैप्चर कर सकते हो। तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको F X thirty six into twenty four में ही सेट करके रखिए। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है इमेज क्वालिटी, और इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देने को मिल रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप क्या रॉ में शूट करना चाहते हैं या क्या जेपैग में शूट करना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली आई थिंक आप सभी जानते हैं कि रॉ इमेज क्या है। यहाँ पे जो लोग नहीं जानते कि रॉ इमेज क्या है तो मैं थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि रॉ इमेज मतलब आपका कैमरा द्वारा कैप्चर किया गया अनप्रोसेस्ड और अनकॉम्प्रेस्ड इमेज है, यानी कि एक रॉ इमेज में ज़्यादा से ज़्यादा डेटा स्टोर रहता है और आप बाद में पोस्ट प्रोसेसिंग करके बहुत ही आसानी से कोई भी इमेज को करेक्ट कर सकते हैं अगर वो रॉ इमेज है तो। और इसलिए रॉ इमेज का साइज़ भी बहुत ही बड़ा होता है और आप आसानी से किसी भी डिवाइस में इसको शो या व्यू नहीं कर सकते, पहले इसको आपको पोस्ट प्रोसेसिंग करना पड़ता है। और जेपैग मतलब आपका कैमरा द्वारा कैप्चर किया गया प्रोसेस्ड और कॉम्प्रेस्ड इमेज है, यानी कि इसमें कैमरा या फिर कैमरा का एल्गोरिदम ऑटोमेटिकली शार्पनेस, सैचुरेशन या जो जो सारे और भी पैरामीटर्स है वो उसको अप्लाई करके आपको देता है, तो आप उसको बहुत ही आसानी से किसी भी डिवाइस में व्यूज़ या शेयर कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका साइज़ भी छोटा होता है। तो बेसिकली मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप पोस्ट प्रोसेसिंग नहीं करते हैं या पोस्ट प्रोसेसिंग करना नहीं जानते हैं तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप जेपैग में ही शूट करें।
और डेफिनेटली अगर आप पोस्ट प्रोसेसिंग ज़्यादा करते हैं या आपका पोस्ट प्रोसेसिंग कोई सॉफ्टवेयर है तो आप रॉ में शूट कर सकते हैं। यहाँ पे जेपैक फाइन स्टार और जेपैक फाइन दोनों अलग दोनों अलग अलग ऑप्शन हैं, यानी कि जेपैक फाइन स्टार थोड़ा सा सुपीरियर है जेपैक फाइन से। और यहाँ पे आपको रॉ प्लस जेपैक फाइन या जेपैक का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो अगर आप इस ऑप्शन पे सेट करके रखते हैं तो आपका सेम फ्रेम का एक रॉ इमेज और एक जेपैक इमेज मिलेगा। तो मैं बेसिकली रॉ पे ही शूट करता हूँ और आपसे भी रिकमेंड करूँगा कि आप भी रॉ पे ही शूट करें। पर अभी के लिए अगर आप रॉ इमेज को प्रोसेस करना नहीं जानते तो आप यहाँ पे रॉ प्लस जेपैक में भी शूट कर सकते हैं और अभी के लिए उस जेपैक इमेज को आप यूज़ कर सकते हैं और रॉ इमेज को फ्यूचर प्रोसेस या फ्यूचर में यूज़ करने के लिए रख सकते हैं। पर रॉ प्लस जेपैक में शूट करने का एक डिसएडवांटेज है कि आपके मेमोरी कार्ड बहुत ही जल्दी फुल हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है इमेज साइज़, और इसके अंदर आपको दो ऑप्शन देने को मिल रहा है, यानी कि यहाँ पे आके आप रॉ या जेपैक इमेज का जो रेजोल्यूशन है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जेपैक के अंदर आपको तीन ऑप्शंस देने को मिल रहा है, लार्ज, मीडियम, स्मॉल। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लार्ज इमेज का रेजोल्यूशन और उस इमेज का जो साइज़ है, यानी कि कितना स्पेस एक इमेज लेगा वो आप साइड में देख सकते हैं। तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि ऑलवेज़ लार्ज पे ही सेट करके रखिए, क्योंकि इसमें आपको आपका कैमरा का सबसे बेस्ट रेजोल्यूशन का इमेज आपको मिलता है। ठीक इसी तरह आप जेपैक इमेज का साइज़ को भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी मैं आपसे लार्ज पे रखने के लिए रिकमेंड करूँगा। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है N E F raw recording, और इसके अंदर आपको दो ऑप्शंस देने को मिल रहा है। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है N E F raw compression, और इसके अंदर भी आपको तीन अलग अलग ऑप्शंस देने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है कॉम्प्रेस, अगर आप इसमें सेट करके रखते हैं तो आपका कैमरा का जो रॉ इमेज है उसमें कैमरा का कॉम्प्लेक्स कॉम्प्रेशन एल्गोरिदम उस रॉ इमेज को कॉम्प्रेस कर देगा और इसमें आपको जो डेटा है वो आपको लॉस होगा, पर यहाँ पे रॉ इमेज का जो साइज़ है वो छोटा होगा। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है लॉसलेस कॉम्प्रेस्ड, यानी कि यहाँ पे कैमरा का एल्गोरिदम रॉ रॉ इमेज में से कोई भी डेटा को लॉस ना करके ही उसको कॉम्प्रेस करता है, यानी कि आपका फुल डेटा भी मिलेगा पर यहाँ पे जो साइज़ है वो छोटा होगा। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो है अनकॉम्प्रेस, यानी कि यहाँ पे कैमरा का कोई भी कॉम्प्रेशन एल्गोरिदम काम नहीं करेगा, आपको फुल डेटा मिलेगा, पर यहाँ पे जो रॉ इमेज का साइज़ है वो बहुत ही ज़्यादा होगा। तो मैं यहाँ पे आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको लॉसलेस कॉम्प्रेस्ड में ही सेट करके रखिए। और अगर आपके पास स्पेस ज़्यादा नहीं है पर आप रॉ में शूट करना चाहते हैं तब आप उसको यहाँ पे कॉम्प्रेस्ड में सेट करके रख सकते हैं। इसके अंदर यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन था वो है N E F bit depth, और इसके अंदर आपको 12 बिट और 14 बिट का ऑप्शन देने को मिलता है। तो बेसिकली एक 14 बिट रॉ इमेज एक 12 बिट रॉ इमेज से फोर टाइम्स ज़्यादा टोनल वैल्यू को कैप्चर या स्टोर कर सकते हैं। तो इसलिए मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको 14 बिट पे ही सेट करके रख सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है आईएसओ सेंसिटिविटी सेटिंग्स। और यहाँ पे आके आप जो सेकेंड ऑप्शन है इसमें आप ऑटो आईएसओ सेंसिटिविटी कंट्रोल को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। और अगर आप इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पे इसका मिनिमम आईएसओ और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे आके आप मैक्सिमम आईएसओ कितना तक जाएगा ऑटो आईएसओ में वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है मैक्सिमम सेंसिटिविटी विथ फ्लैश, उसको भी आप सेट कर सकते हैं और मिनिमम शटर स्पीड को भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है वाइट बैलेंस। तो वाइट बैलेंस को कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ तक आने की ज़रूरत नहीं है। आप कैमरा में एफ एन वन बटन को प्रेस करके आप इस वाइट बैलेंस सेटिंग्स को एक्सेस कर पाएंगे। तो बेसिकली इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देने को मिल रहा है। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है ऑटो, और ऑटो में भी आपको तीन अलग अलग ऑप्शंस देने को मिल रहा है। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है ऑटो ज़ीरो, तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप सेट करके रखते हैं तो ये बेसिकली लाइट का जो वर्म्स कलर है उसको रिड्यूस करता है। यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है वो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है और ये बेसिकली मैं इसमें सेट करके रखता हूँ। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है ऑटो टू, तो अगर आप इसमें सेट करके शूट करते हैं तो ये बेसिकली जो लाइट का वर्म्स कलर है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रिजर्व करता है। और आपको ऑटो के बाद आपको कुछ सीन बेस्ड अलग अलग लाइट सोर्स के अलग अलग वाइट बैलेंस का ऑप्शंस भी देखने को मिल जाता है। तो बेसिकली मैं रॉ में शूट करता हूँ और यहाँ पे जो वाइट बैलेंस है उसको ऑटो वन यानी कि जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है उसमें ही सेट करके रखता हूँ। तो अगर आप भी रॉ में शूट करते हैं तो आप ऑटो में शूट कर सकते हैं और आप इजीली बाद में पोस्ट प्रोसेसिंग करके और वाइट बैलेंस को चेंज या करेक्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है सेट पिक्चर कंट्रोलर। यहाँ पे इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, जैसे कि auto, standard, neutral, vivid, monochrome, portrait, landscape, flat. तो ये बेसिकली आपका इमेज का sharpness, clarity, contrast, brightness, saturation या टोन को एडजस्ट करके क्रिएट किया हुआ कुछ प्रीसेट है और आप इसे डिफरेंट सब्जेक्ट या सिचुएशन में आपके इमेजेस के ऊपर अप्लाई करके आप उसको उस तरह से लुक्स दे सकते हैं। तो बेसिकली अगर आप जेपैक शूट करते हैं तो आप इस ऑप्शंस में से सेट करके आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे और भी कुछ क्रिएटिव पिक्चर कंट्रोल का ऑप्शंस यहाँ पे है तो आप इसको भी अप्लाई करके यहाँ पे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है मैनेज पिक्चर कंट्रोल। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप कोई एग्जिस्टिंग पिक्चर कंट्रोल से आप उसको मॉडिफाई करके कस्टम पिक्चर कंट्रोल बना सकते हैं या आप खुद नया कस्टम पिक्चर कंट्रोल क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है कलर स्पेस और इसके अंदर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, एक है एस आर जी बी और जो दूसरा है वो है एडोबी आर जी बी। तो बेसिकली जनरल पर्पस या जनरल यूज़ के लिए या जनरल डिस्प्ले या प्रिंटिंग्स के लिए यहाँ पे एस आर जी बी ही यूज़ होता है। तो मैं आपसे यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि इसके एस आर जी बी पे ही सेट करके रखिए। तो इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है एक्टिव डी लाइटिंग। तो बेसिकली जब आप कोई हाई कॉन्ट्रास्ट सीन में शूट कर रहे हैं तो इस एक्टिव डी लाइटिंग फंक्शन आपका इमेज का जो हाईलाइट्स और जो शैडोज पार्ट है उसमें से डिटेल को और भी इम्प्रूव करता है और इसलिए डायनामिक रेंज भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अगर आप जेपैक शूट करते हो तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको ऑन करके ही रखिए और यहाँ पे इसको आप नॉर्मल पे सेट करके रखिए। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है लॉन्ग एक्सपोजर एनआर यानी कि लॉन्ग एक्सपोजर नॉइस रिडक्शन। तो बेसिकली जब आप जेपैक शूट कर रहे हैं और बहुत ही स्लो शटर स्पीड में लॉन्ग एक्सपोजर photography कर रहे हैं उस टाइम अगर आप इसको ऑन करके रखते हैं तो कैमरा का एल्गोरिदम ऑटोमेटिकली आप, आपका उस लॉन्ग एक्सपोजर इमेज से या स्लो शटर इमेज से जो नॉइज़ आएगा उसको रिमूव करने का ट्राई करेगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है हाई आईएसओ नॉइस रिडक्शन, यानी कि जब आप हाई आईएसओ में जेपैक में शूट कर रहे हैं उस टाइम अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करके रखते हैं तो कैमरा का एल्गोरिदम ऑटोमेटिकली आपका इमेज से जो नॉइज़ आएगा उसको रिड्यूस करने का ट्राई करेगा। तो आप इसको नॉर्मल में सेट करके रख सकते हैं अगर आप जेपैक में शूट करते हैं, पर अगर आप इसको हाई कर देंगे तो आपका इमेज से नॉइज़ तो चला जाएगा पर आपका जो इमेज है वो बहुत ही स्मूथ हो जाएगा। तो इसलिए मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको नॉर्मल पे ही सेट करके रखिए। इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है विग्नेट कंट्रोल। तो बेसिकली आपका इमेज में जो डार्क कॉर्नर्स आपको देखने को मिलता है उसको ही विग्नेट कहता है। और जब आप कोई स्पेसिफिक लेंस से शूट कर रहे हो और आपका फ्रेम के कॉर्नर्स में विग्नेट देखने को मिल रहा है तब आप यहाँ पे इसको ऑन करके उस विग्नेट को मिनिमाइज कर सकते हैं। तो बेसिकली इस ऑप्शन को ऑन करने पे कैमरा का एल्गोरिदम यहाँ पे जो कॉर्नर्स है उसको थोड़ा सा ब्राइट कर देता है और इसलिए जो विग्नेट है वो मिनिमाइज या रिमूव हो जाता है। तो आप इसको जनरली नॉर्मल पे रख सकते हैं, मैं जनरली इसको ऑफ करके ही रखता हूँ। यहाँ पे इसके बाद जो ऑप्शन है वो है डिफ्रेक्शन कॉम्पेंसेशन। तो बेसिकली स्मॉलर एपर्चर में शूट करने के टाइम या जब आप बहुत ही ज़्यादा लार्ज एफ स्टॉप नंबर पे शूट कर रहे हो जैसे कि एफ सिक्सटीन, एफ ट्वेंटी टू, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका इमेज उतना ज़्यादा शार्प नहीं होता है या उसमें ब्लर इफेक्ट आपको देखने को मिलता है और बेसिकली इसको ही कहते हैं लेंस डिफ्रैक्शन। और यहाँ पे आप इस ऑप्शन को ऑन करके उस लेंस डिफ्रैक्शन को आप कुछ हद तक मिनिमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है ऑटो डिस्टॉर्शन कंट्रोल। तो बेसिकली अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करके रखते हैं तो जब आप कोई वाइड एंगल लेंस से शूट कर रहे हैं तो उस टाइम कैमरा का एल्गोरिदम ऑटोमेटिकली जो बैरल डिस्टॉर्शन है उसको रिड्यूस करता है। और जब आप इस ऑप्शन को ऑन करके कोई टेलीफोटो लेंस से शूट कर रहे हैं तो उस टाइम कैमरा का एल्गोरिदम जो पिनक्यूशन डिस्टॉर्शन है उसको रिड्यूस करता है। पर दोस्तों इसको अगर आप ऑन रखते हैं तो ये डिस्टॉर्शन को रिड्यूस करने के टाइम कैमरा का एल्गोरिदम ऑटोमेटिकली आपका व्यू फाइंडर व्यू का जो स्लाइडली एजेस है वो क्रॉप कर देता है, तो ये आप माइंड में रखना। तो यहाँ पे अगर आप कोई C P U equipped lens को यूज़ कर रहे हैं तब आप इस ऑप्शन को एक्सेस कर पाएंगे और इसको ऑन या ऑफ कर पाएंगे। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है फ्लिकर रिडक्शन। तो बेसिकली आर्टिफिशियल लाइट पे शूट करने के टाइम फ्लिकर के वजह से आपके इमेज में जो अनइवन कलर ट्रांजिशन या बैंडिंग आपको देखने को मिलता है, आप यहाँ पे इस फ्लिकर रिडक्शन ऑप्शन को ऑन करके उसको कुछ हद तक मिनिमाइज कर सकते हैं। पर दोस्तों अगर आप इसको ऑन करके कंटिन्यूअस शूट कर रहे हैं तो आपका फ्रेम रेट में ड्रॉप्स देखने को मिल सकता है। तो मैं बेसिकली इसको ऑफ करके ही रखता हूँ। यहाँ पे इसके बाद जो ऑप्शन है वो है मीटरिंग। तो बेसिकली इसके अंदर आपको बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, जैसे कि matrix metering, centre weighted metering, spot metering और हाईलाइट वेटेड मीटरिंग। तो बेसिकली यहाँ पे इस मीटरिंग मोड को चेंज करके आप आपके कैमरा को बताते हो कि डिफरेंट सब्जेक्ट या सिचुएशन में वो आपके सब्जेक्ट का जो ब्राइटनेस है या जो सब्जेक्ट के ऊपर रिफ्लेक्टेड लाइट है उसको कैमरा कैसे मेज़र करेगा। मैं यहाँ पे इन सारे मीटरिंग मोड्स के ऊपर अलग सा डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो फर्स्ट मीटरिंग मोड है मैट्रिक्स मीटरिंग, यही बेसिकली डिफ़ॉल्ट मीटरिंग मोड है और हम ज़्यादातर फोटोग्राफी में इसको ही यूज़ करते हैं, तो आप जनरली इसको मैट्रिक्स मीटरिंग में सेट करके रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है फ्लैश कंट्रोल। तो बेसिकली जब आप आपके कैमरे के साथ कोई एक्सटर्नल फ्लैश को ऐड करेंगे तब आप इस ऑप्शन को एक्सेस कर पाएंगे। फिलहाल के लिए अभी कोई एक्सटर्नल फ्लैश कैमरा के साथ अटैच नहीं है तो मैं इसको एक्सेस नहीं कर पा रहा हूँ। तो इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है फ्लैश मोड, और इसके अंदर भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस देने को मिलता है। तो मैं बेसिकली यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट फिल फ्लैश है इसमें ही सेट करके रखता हूँ। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है फ्लैश कॉम्पेंसेशन, और यहाँ पे आके आप फ्लैश का जो अमाउंट ऑफ पावर है या फ्लैश का जो आउटपुट है उसको आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है फोकस मोड, और इसके अंदर आपको तीन अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपके कैमरा का ऑटो फोकस मोड्स को चेंज कर पाएंगे। तो इसके अंदर यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है एफ एस, यानी कि जब आप कोई स्टेडी सब्जेक्ट को शूट कर रहे हो या कोई पोर्ट्रेट शूट कर रहे हो तो अब आप इसको एफ एस में रख के शूट कर सकते हो। अगर आप कोई मूविंग सब्जेक्ट को शूट कर रहे हो तो आप यहाँ पे एफ सी मोड में शूट कर सकते हो और यहाँ पे एम एफ यानी कि आप मैनुअल फोकस कर सकते हो। यहाँ पे इन सारे ऑटो फोकस मोड्स के बारे में मैं डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे इन सारे ऑटो फोकस मोड्स को चेंज करने के लिए आपको यहाँ तक आने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे कैमरा में एफ एन टू बटन को प्रेस करके इन सारे ऑटो फोकस मोड्स को एक्सेस कर पाएंगे और यहाँ पे मेन कमेंट डाल को रोटेट करके आप ऑटो फोकस मोड्स में से चेंज कर पाएंगे।
यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देखने को मिल रहा है वो है एफ एरिया यानी कि ऑटो फोकस एरिया मोड। तो बेसिकली हम कैमरे में ऑटो फोकस एरिया मोड को चेंज करके हमारा कैमरा को ये बताते हैं कि डिफरेंट सब्जेक्ट या सिचुएशन में हमारा कैमरा उसका जो ऑटो फोकस पॉइंट्स है उसको कैसे यूज़ करेगा। यहाँ पे इसके अंदर आपको बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है पिन पॉइंट एफ। तो बेसिकली इस ऑटो फोकस एरिया मोड को आप एफ एस मोड में यूज़ कर सकते हैं और जब आप कोई स्टेडी सब्जेक्ट को शूट कर रहे हो तो आपका फ्रेम में से कोई स्पेसिफिक स्पॉट का अगर आप फोकस लेना चाहते हो तब आप इसको पिन पॉइंट एफ में सेट करके रख सकते हो। तो, तो बेसिकली यहाँ पे आपके कैमरा में अवेलेबल सबसे स्मॉलेस्ट जो फोकस पॉइंट्स है वो यूज़ होता है और वो कॉन्ट्रास्ट डिटेक्शन ऑटो फोकस पॉइंट्स होता है। तो इसलिए ये ऑटो फोकस एरिया मोड्स उतना फास्ट या एक्यूरेट नहीं है। यहाँ पे इसके बाद जो ऑटो फोकस एरिया मोड है वो है सिंगल पॉइंट एफ और बेसिकली आप इसको स्टेडी या स्टेशनरी सब्जेक्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। और इस ऑटो फोकस एरिया मोड में आप कोई एक सिंगल पॉइंट को लेफ्ट राइट अप डाउन करके अपना सब्जेक्ट के ऊपर रख के आप सब्जेक्ट को फोकस कर सकते हैं। तो most of the stationary subject को शूट करने के लिए यही ऑटो फोकस एरिया मोड्स यूज़ होता है। यहाँ पे इसके बाद जो ऑटो फोकस एरिया मोड है वो है डायनामिक एफ एरिया मोड। तो बेसिकली ये कोई मूविंग सब्जेक्ट को शूट करने के लिए यूज़ होता है और आप जब एफ सी मोड में शूट कर रहे हैं और आप कोई मूविंग सब्जेक्ट को शूट कर रहे हैं तब आप डायनामिक एफ एरिया मोड में सेट करके शूट कर सकते हैं। तो बेसिकली इस ऑटो फोकस एरिया मोड में आप एक ही सिंगल पॉइंट को अपना सब्जेक्ट के ऊपर रख के शटर बटन को हाफ प्रेस करके उसमें फोकस पा सकते हैं। और यहाँ पे शटर बटन को हाफ प्रेस करके अपना सब्जेक्ट को फोकस करने के बाद अगर वो सब्जेक्ट मूव करता है और आप भी उस सिलेक्टेड ऑटो फोकस पॉइंट पे अपना सब्जेक्ट को रख के कैमरा को मूव करते हैं तो कैमरा लगातार उसको फोकस करता रहता है। तो मूव करने के टाइम जब उस सिलेक्टेड ऑटो फोकस पॉइंट आपके सब्जेक्ट से बाहर चला जाता है तो यहाँ पे उस सिलेक्टेड ऑटो फोकस पॉइंट का जो सराउंडिंग ऑटो फोकस पॉइंट है वो आपका सब्जेक्ट को फोकस को मेंटेन रखता है। तो यहाँ पे इसके बाद जो ऑटो फोकस एरिया मोड है वो है वाइड एरिया एफ स्मॉल और वाइड एरिया एफ लार्ज। तो basically in auto focus area mode में एक group of auto focus points use होता है as a large F points. तो, तो आप इन दोनों ऑटो फोकस एरिया मोड्स को भी किसी मूविंग सब्जेक्ट को शूट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो वाइड एरिया एफ स्मॉल है वो ज़्यादा इफेक्टिव है मूविंग सब्जेक्ट को ट्रैक करने में। इसके बाद यहाँ पे ह्यूमन्स और एनिमल्स को शूट करने के लिए भी उसका डेडिकेटेड एफ एरिया मोड्स को भी दिया गया है। और यहाँ पे जो सबसे लास्ट ऑटो फोकस एरिया मोड है वो है ऑटो एरिया एफ। तो मैं आपको यहाँ पे इस ऑटो फोकस एरिया मोड को यूज़ करने के लिए बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि यहाँ पे कैमरा खुद डिसाइड करता है कि कहाँ पे फोकस होना चाहिए और ये ज़्यादा टाइम ठीक ठाक से काम नहीं करता है। यहाँ पे भी ऑटो फोकस एरिया मोड्स को चेंज करने के लिए आपको यहाँ तक आने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप आपका कैमरा में एफ एन टू बटन को प्रेस करके कैमरा में सब कमांड डालकर रोटेट करके आप ऑटो फोकस एरिया मोड्स में से चेंज कर सकते हैं।
मैं निकॉन के डीएसएलआर का ऑटोफोकस मोड और ऑटोफोकस एरिया मोड्स के काफ़ी सारे वीडियोस बना चुका हूँ, पर अभी तक Z सीरीज़ का Mirror less camera के ऊपर नहीं बनाया हूँ। अगर बाद में हो सके तो मैं Mirror less कैमरास के जो ऑटोफोकस एरिया मोड्स है और जो ऑटोफोकस मोड्स है उसके लिए डेडिकेटेड वीडियो भी बनाऊंगा। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है वाइब्रेशन रिडक्शन। तो यहाँ पे आके आप आपके कैमरा का वाइब्रेशन रिडक्शन को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे निकॉन के Z सीरीज़ में आपको एक स्पोर्ट्स मोड भी देखने को मिल रहा है, तो ये कितना इफेक्टिव है मैं अभी तक उसको टेस्ट नहीं किया हूँ। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है ऑटो ब्रैकेटिंग, और इसके अंदर आके आप यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है ऑटो ब्रैकेटिंग सेट, तो यहाँ पे आके आप किस चीज़ का ब्रैकेटिंग करना चाहते हो आप यहाँ से उसको सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे नंबर ऑफ शॉट्स और इंक्रीमेंट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। बेसिकली ऑटो एक्सपोजर ब्रैकेटिंग के ऊपर भी मैं डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है मल्टीपल एक्सपोजर। तो बेसिकली ये एक क्रिएटिव फोटोग्राफी टेक्निक है, इसके ऊपर मैं अभी तक वीडियो नहीं बनाया और बहुत ही जल्दी ही बनाने वाला हूँ। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है एच डी आर यानी कि हाई डायनामिक रेंज। तो अगर आप एच डी आर photography करना चाहते हो तो, तो यहाँ पे आके आप उसका सेटिंग्स कर सकते हो। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है एच डी आर मोड। तो बेसिकली ऑन सीरीज मतलब आप जो जो सारे फोटोज़ खींचेंगे सब आपको एच डी आर फोटो मिलेगा। यहाँ पे ऑन सिंगल फ़ोटो यानी कि आप सिर्फ एक एच डी आर फोटो ले पाएंगे और उसके बाद नॉर्मल पे चला जाएगा। और यहाँ पे ऑफ का ऑप्शन आपको देने को मिल रहा है। यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है वो है एक्सपोजर डिफरेंशियल। इसका मतलब एच डी आर photography में आप जो मल्टीपल शॉट्स कैमरा लेगा उन मल्टीपल शॉट्स में से एक्सपोजर वैल्यू का डिफरेंस क्या होगा आप यहाँ पे आके उसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद जो ऑप्शन है वो है स्मूथिंग, यानी कि ये आपका जो एच डी आर फोटो है उसको थोड़ा सा नेचुरल लुक्स देता है, तो आप इसको नॉर्मल पे सेट करके रख सकते हैं। और यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है वो है सेव इंडिविजुअल इमेजेस, यानी कि एच डी आर photography करने के टाइम कैमरा जो सारे मल्टीपल शॉट्स लेगा वो भी सेव करेगा और जो कॉम्बाइन इमेज है वो भी सेव करेगा। तो मैं जनरली एच डी आर photography नहीं करता हूँ तो मैं इस ऑप्शन को यूज़ नहीं करता हूँ। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है इंटरवल टाइमर शूटिंग। तो यहाँ पे आके आप टाइम लैप्स फोटोग्राफी कर सकते हैं और टाइम लैप्स फोटोग्राफी के ऊपर मैं ऑलरेडी एक बहुत ही ब्यूटीफुल डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, तो अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है टाइम लैप्स मूवी, यानी कि इंटरवल टाइमर शूटिंग ऑप्शंस में लिया गया जो शॉर्ट्स है उसको कॉम्बाइन करके कैमरा के अंदर ही कैमरा ऑटोमेटिकली एक टाइम लैप्स मूवी यहाँ पे आपको बना देगा। तो यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है फोकस शिफ्ट शूटिंग। बेसिकली जब आप फोकस ट्रैकिंग मैक्रो फोटोग्राफी कर रहे हो तब आप यहाँ पे आके फोकस को शिफ्ट करके मल्टीपल शॉट्स लेके आप शूट कर सकते हो। ये ऑप्शन मैं अभी तक यूज़ नहीं किया हूँ, पर मैं जल्दी इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँगा। तो इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है साइलेंट फोटोग्राफी और यहाँ पे कैमरा जो इलेक्ट्रॉनिक शटर है उसको यूज़ करता है। तो यहाँ पे PHOTO SHOOTING MENU के बाद आपको मूवी शूटिंग मेन्यू का सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगा और इसके अंदर भी आपको बहुत सारा सेटिंग्स देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मूवी शूटिंग मेन्यू के अंदर जो फर्स्ट सेटिंग्स है वो है रीसेट मूवी शूटिंग मेन्यू, यानी कि यहाँ पे आके आप इस मूवी शूटिंग मेन्यू के सारे सेटिंग्स को आप फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट में सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है File naming. तो बेसिकली फ़ोटो के जैसा वीडियो में भी आप फाइल या वीडियो फाइल का जो नेम है उसका फर्स्ट थ्री डिजिट को आप आपके हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो मैं इसको भी फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट में ही छोड़ता हूँ। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है डेस्टिनेशन, यानी कि आप आपके कैमरा में कैप्चर किया हुआ वीडियो को कौन सा कार्ड स्लॉट में सेव करना चाहते हो आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हो। यहाँ पे फोटो के इमेज एरिया के जैसा वीडियो में भी आपको चूज़ इमेज एरिया का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आप इसको एफ एक्स या डी एक्स आपके हिसाब से सेट कर सकते हो। मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि आप इसको एफ एक्स में ही सेट करके रखिए। इसके बाद फ्रेम साइज़ और फ्रेम रेट, यानी कि आप वीडियो का जो रेजोल्यूशन है और जो फ्रेम रेट है यहाँ से आप उसको सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको maximum three eight four zero into two one six zero thirty P का वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको full H D one twenty P का वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे स्लो मोशन वीडियोस का भी आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो बेसिकली फ्रेम साइज़ और फ्रेम रेट आप जितना मैक्सिमम रखेंगे आपका वीडियो का साइज़ भी उतना ज़्यादा होगा, पर क्वालिटी भी उतना अच्छा होगा। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है मूवी क्वालिटी, और बेसिकली आप इसको हाई क्वालिटी में सेट करके रख सकते हैं, पर यहाँ पे जो वीडियो का साइज़ है वो ज़्यादा होगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है मूवी फाइल टाइप, और इसको मैं यहाँ पे एम पी फोर पे ही सेट करके रखता हूँ। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है I S O sensitivity settings. तो बेसिकली यहाँ पे आके आप वीडियो में I S O को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि इसके अंदर यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है मैक्सिमम सेंसिटिविटी, यानी कि ऑटो I S O में आप मैक्सिमम I S O कितना तक जाएगा वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है auto I S O control mode M, यानी कि मैनुअल मोड में आप ऑटो I S O sensitivity को ऑन या ऑफ कर सकते हो। और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे आके आप मैनुअल मोड में I S O को चूज कर सकते हो। यहाँ पे PHOTO SHOOTING MENU के जैसा वीडियो शूटिंग मेनू में भी आपको वाइट बैलेंस को एडजस्ट करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पे PHOTO SHOOTING MENU के जैसा यहाँ पे भी आपको सेट पिक्चर कंट्रोल और मैनेज पिक्चर कंट्रोल का ऑप्शंस भी यहाँ पे दिया गया है। तो ये बेसिकली हम PHOTO SHOOTING MENU में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं, तो अगर आपने वो पार्ट स्किप किया है तो आप प्लीज़ जाके वो देख लीजिए। यहाँ पे वीडियो में भी आपको एक्टिव डिलाइटिंग ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे वीडियो में भी आपको हाई आईएसओ नॉइस रिडक्शन का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे इसके बाद वीडियो में भी आप विग्नेट कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे वीडियो में भी आपको डिफ्रैक्शन कॉम्पेंसेशन का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे PHOTO SHOOTING MENU के जैसा वीडियो शूटिंग मेनू में भी ऑटो डिस्टॉर्शन कंट्रोल का, और यहाँ पे इसके बाद फ्लिकर रिडक्शन, यानी कि जब आप कोई आर्टिफिशियल लाइट पे शूट कर रहे हैं तो जो फ्लिकर या लाइट बैंडिंग आपके वीडियो में आता है आप यहाँ पे आके उसको मिनिमाइज़ कर सकते हैं। तो आप इस ऑप्शन को ऑटो पे रख सकते हैं। और यहाँ पे ऑटो में अगर आपको ठीक ठाक से रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है तो आप इसे 50 हर्ट्ज या 60 हर्ट्ज में से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे PHOTO SHOOTING MENU के जैसा वीडियो में भी आप मीटरिंग मोड को चेंज कर सकते हैं। तो मैं इन सारे मीटरिंग मोड के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, तो आपने नहीं देखा तो वो वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स आपको देने को मिल रहा है वो है फोकस मोड। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप वीडियो रिकॉर्डिंग करने के टाइम आप कैमरा का ऑटो फोकस मोड को चेंज कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट या सिचुएशन के हिसाब से। तो इसके अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो है एफ एस। तो बेसिकली आप इसे स्टेशनरी किसी सब्जेक्ट को वीडियो रिकॉर्डिंग करने के टाइम यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली इस ऑटो फोकस मोड में फोकस पॉइंट को लेफ्ट राइट अप डाउन करके अपना सब्जेक्ट के ऊपर रख के शटर बटन को हाफ प्रेस करके अपना सब्जेक्ट को फोकस कर सकते हो। और जब कैमरा आपके सब्जेक्ट को फोकस कर लेगा तो वो फोकस पॉइंट ग्रीन हो जाएगा, और जब तक आप फोकस करके उस शटर बटन को हाफ प्रेस करके होल्ड करके रखेंगे फोकस उस जगह पे लॉक रहेगा। अगर आपका कैमरा आपके सब्जेक्ट को फोकस नहीं कर पाता है तो वो फोकस पॉइंट रेड आपको दिखेगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है ए एफ सी, यानी कि जब आप कोई मूविंग सब्जेक्ट का वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तब आप इसको ए एफ सी में सेट करके रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस ऑटो फोकस मोड में शटर बटन को हाफ प्रेस करके अपना सब्जेक्ट को फोकस करने के बाद अगर आप उस शटर बटन को हाफ प्रेस करके होल्ड करके रखते हैं और आपका सब्जेक्ट अगर मूव करता है तो कैमरा ऑटोमेटिकली आपका सब्जेक्ट को फोकस करता रहता है। यहाँ पे इसके बाद जो ऑटो फोकस मोड है वो है ए एफ एफ, यानी कि इस ऑटो फोकस मोड में आपको शटर बटन को हाफ प्रेस करके होल्ड करके रखने का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे कैमरा ऑटोमेटिकली आपका सब्जेक्ट के मूवमेंट के हिसाब से आपका सब्जेक्ट को ट्रैक करता है ऑटोमेटिकली। और यहाँ पे मैनुअल फोकस का ऑप्शन भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे इसके बाद PHOTO SHOOTING MENU के जैसा मूवी शूटिंग मेनू में भी auto focus area mode change या सिलेक्ट करने का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो मैंने इन सारे ऑटो फोकस एरिया मोड को थोड़ी देर पहले ही एक्सप्लेन किया था, तो अगर आपने वो पार्ट स्किप किया है तो प्लीज़ आप उसको जाके देख लीजिए। यहाँ पे इसके बाद वाइब्रेशन रिडक्शन का ऑप्शन है, यानी कि आप मूवी में वाइब्रेशन रिडक्शन को नॉर्मल, स्पोर्ट्स या ऑफ इनमें से चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक वियर का ऑन ऑफ का भी ऑप्शन आपको देने को मिल रहा है वीडियो रिकॉर्डिंग में। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है माइक्रोफोन सेंसिटिविटी। तो यहाँ पे आके आप इंटरनल या एक्सटर्नल माइक का जो सेंसिटिविटी है उसको आप यहाँ पे ऑटो या मैनुअली आप उसका सेंसिटिविटी को सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे माइक्रोफोन ऑफ का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है एटेन्यूएटर, यानी कि इस ऑप्शन को ऑन करके आप जो बैकग्राउंड ऑडियो डिस्टोर्शन है उसको आप कुछ हद तक प्रिवेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स और इसके अंदर आपको वाइड रेंज और वोकल रेंज का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको विंड नॉइज़ रिडक्शन का ऑन ऑफ ऑप्शन भी देखने को मिलता है। यहाँ पे आप हेडफोन वॉल्यूम को यहाँ पे आके ज़्यादा या कम कर सकते हैं और यहाँ पे वीडियो में टाइम कोड को रिकॉर्ड करने का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मूवी शूटिंग मेनू के बाद आपको जो सेटिंग्स देखने को मिलता है वो है कस्टम सेटिंग्स मेनू और इसके अंदर भी आपको बहुत सारे सेक्शंस है और उन सारे सेक्शन के अंदर आपको बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये जो सारे कस्टम सेटिंग्स मेनू के सेटिंग्स है इसके ऊपर मैं अलग सा डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे ये जो वीडियो है वो ऑलरेडी 40 मिनट्स लंबा हो चुका है और अगर मैं इस वीडियो में कस्टम सेटिंग्स मेनू को भी ऐड करूँगा तो सिर्फ यहाँ पे ये कस्टम सेटिंग्स मेनू को एक्सप्लेन करने में ही मुझे 30 से 40 मिनट्स लग जाएगा। तो मैं इसको अलग सा डेडिकेटेड वीडियो बना के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैं ऐड कर दूंगा। तो यहाँ पे कस्टम सेटिंग्स मेनू के बाद जो मेनू आपको देखने को मिलता है वो है सेटअप मेनू और इसके अंदर भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस या सेटिंग्स देखने को मिलता है। तो चलिए एक एक करके उनको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे सेटअप मेनू के अंदर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो है फॉर्मेट मेमोरी कार्ड। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपके कैमरे के अंदर ही आपके मेमोरी कार्ड को फॉर्मेट कर सकते हैं और आपका मेमोरी कार्ड को फॉर्मेट करने पे आपका मेमोरी कार्ड में जो जो सारे डेटाज है या जो जो सारे फोटोज़ या वीडियोज़ है वो परमानेंटली डिलीट हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है सेव यूज़र सेटिंग्स। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स को आप आपके हिसाब से यू वन या यू टू या यू थ्री में सेव कर सकते हैं और ये बेसिकली जब आप कोई कॉम्बिनेशन ऑफ सेटिंग्स को बार बार यूज़ करते हैं तब ये बहुत ही कम में आता है और आप यहाँ पे कैमरा में मोड डाल में U one, U two, U three को रोटेट करके आप उन सारे सेटिंग्स को एक्सेस कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है रीसेट यूज़र सेटिंग्स। तो basically U one, U two, U three में जो सेटिंग्स आपने सेव किए थे उसको आप यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश का ऑप्शन है, तो आप इसको इंग्लिश पे ही रखिए। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइम जोन एंड डेट का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ पे कैमरा को ख़रीदने के बाद ही आपको ये सेट करना पड़ता है। यहाँ पे इसके बाद मॉनिटर ब्राइटनेस को आप यहाँ पे ज़्यादा या कम कर सकते हैं आपके हिसाब से। यहाँ पे मॉनिटर कलर बैलेंस को मल्टी सिलेक्टर में लेफ्ट राइट अप डाउन करके भी आप मॉडिफाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आके आप व्यू फाइंडर ब्राइटनेस को भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे आप कंट्रोल पैनल का यानी कि जो यानी कि जो टॉप एलसीडी का ब्राइटनेस है उसको भी आप यहाँ से ऑटो या मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं, या आप कंट्रोल पैनल को ऑफ भी रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है लिमिट मॉनिटर मोड सिलेक्शन। तो बेसिकली जब आप व्यू फाइंडर से मॉनिटर में या मॉनिटर से व्यू फाइंडर में स्विच करते हो तब आप इस व्यू फाइंडर और मॉनिटर को किस तरह से यूज़ करना चाहते हो आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है ऑटोमेटिक डिस्प्ले स्विच। तो बेसिकली अगर आप इसमें चेक करके रखते हैं जब आप आपका कैमरा का व्यू फाइंडर में देखेंगे तो कैमरा का आई सेंसर ऑटोमेटिकली आपका आइज़ को डिटेक्ट कर लेगा और जो व्यू है वो ऑटोमेटिकली व्यू फाइंडर पे स्विच हो जाएगा। यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है व्यू फाइंडर ओनली, यानी कि यहाँ पे कैमरा मॉनिटर को ऑफ रखेगा और जो डिस्प्ले है वो आपको व्यू फाइंडर में देखने को मिलेगा। यहाँ पे मॉनिटर ओनली मतलब जो डिस्प्ले है आपको मॉनिटर में देखने को मिलेगा, व्यू फाइंडर ऑफ रहेगा। और यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है ये कुछ डीएसएलआर के जैसा है, यहाँ पे कैमरा व्यू फाइंडर को ही ज़्यादा प्रायोरिटी देगा और जब आप आपका इमेज को या वीडियोस को रिव्यू करेंगे तब वो डिस्प्ले आपको मॉनिटर में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है इंफॉर्मेशन डिस्प्ले। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप जो डिस्प्ले इंफॉर्मेशन का थीम है वो आप यहाँ पे डार्क ऑन लाइट या लाइट ऑन डार्क में से सेट करके उस थीम को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है एफ फाइन ट्यून। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप लेंस के फोकस को फाइन ट्यून कर सकते हैं, पर ये एक्सपर्ट का काम है तो मैं आपसे ये सेटिंग्स यूज़ करने के लिए बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है नॉन सीपीयू लेंस डेटा। तो बेसिकली ये नॉन सीपीयू लेंस का मैक्सिमम एपर्चर और फोकल लेंथ को रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है सेव फोकस पोजीशन। तो बेसिकली अगर आप इसको ऑन करके रखते हैं तो आपका जो करंट फोकस पोजीशन है वो कैमरा सेव करता है और जब आप आपका कैमरा को ऑफ करके ऑन करते हो तो वो फोकस पोजीशन को कैमरा रिस्टोर करता है। पर यहाँ पे अगर आप इसको ऑन करके रखते हो तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा आपको स्टार्टअप टाइम में देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है क्लीन इमेज सेंसर। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप क्लीन नाउ को सिलेक्ट करके आप आपका कैमरा का सेंसर को क्लीन कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लीनिंग के अंदर आपको क्लीन एट शटडाउन का ऑप्शन है, यानी कि जब आप हर टाइम कैमरा को शटडाउन करेंगे तो कैमरा ऑटोमेटिकली उसका सेंसर को क्लीन करेगा और यहाँ पे क्लीनिंग ऑफ का ऑप्शन है। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है image dust of ref photo. तो बेसिकली यहाँ पे आके आप कोई सैम्पल इमेज को यूज़ करके आप आप सेंसर में कहाँ पे डस्ट है उसको आप मॉनिटर कर सकते हैं और बाद में उसको क्लीन भी कर सकते हैं। पर इसके लिए आपको कैप्चर एन सॉफ्टवेयर की भी ज़रूरत है निकॉन का, तो मैं इस ऑप्शन को कभी भी यूज़ नहीं किया हूँ। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है पिक्सल मैपिंग। तो बेसिकली अगर आप आपका इमेज में कोई अनएक्सपेक्टेड ब्राइट स्पॉट आपको देखने को मिलता है तब आप यहाँ पे आके कैमरे का इमेज सेंसर को या इमेज प्रोसेसर को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी मैं कभी भी यूज़ नहीं किया हूँ। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है इमेज कमेंट। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप कोई भी कमेंट जैसे कि आपका नाम, आपका स्टूडियो का नाम, फ़ोन नंबर या कोई भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे इनपुट कर सकते हो और ये इन्फॉर्मेशन आपका हर एक इमेज में एग्जिट डेटा या मेटा डाटा में आपको देखने को मिलेगा जब आप उसको कोई पोस्ट प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में उसका एग्जिट डाटा को देखेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है कॉपीराइट इन्फॉर्मेशन। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपका नाम या आर्टिस्ट का नाम या कॉपीराइट इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ पे इनपुट कर सकते हैं और ये कॉपीराइट इन्फॉर्मेशन आपका हर एक इमेज में, मेटा डाटा में या एग्जिट डेटा में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है बीप ऑप्शंस। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप कैमरा में जो बीप साउंड होता है उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है उसको ऑन या ऑफ या टच कंट्रोल में भी आप ओनली ऑन करके रख सकते हैं। यहाँ पे आप बीप का वॉल्यूम को ज़्यादा या कम कर सकते हैं और यहाँ पे आप बीप का पिच हाई या लो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो टच कंट्रोल्स है उसको आप ऑन या सिर्फ प्लेबैक के लिए ऑन करके रख सकते हैं या आप यहाँ पे डिसेबल कर सकते हैं। और यहाँ पे जब आप आपका कैमरा में इमेज को प्ले करते हो तब आप किस तरह से इमेज को या वीडियोस को चेंज करना चाहते हो आप यहाँ से उसको सेट कर सकते हो लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट के ऑप्शन में से चूज़ करके। तो इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है एच डी एम आई। तो बेसिकली जब आप आपके कैमरा को किसी एच डी एम आई केबल से किसी मॉनिटर या एल सी डी में कनेक्ट करते हो तब आप उसका आउटपुट सेटिंग्स को यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है आउटपुट रेजोल्यूशन, तो आप इसको H D M I output resolution को सेट कर सकते हो आपके हिसाब से। और यहाँ पे एडवांस के अंदर भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस देने को मिल जाएगा, तो ये आप आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है wireless remote W R options. तो बेसिकली जब आप निकॉन का external wireless remote W R R ten को यूज़ करते हो तब आप उसका सेटिंग्स यहाँ से कर सकते हो। इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है assign remote W R F N button. तो जब आप ऑप्शनल वायरलेस रिमोट को यूज़ कर रहे हो तब आप उस टाइम एफ एन बटन को किस काम में यूज़ करना चाहते हो आप यहाँ से इन सारे ऑप्शंस में से उसको चूज़ या सेट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है एयरप्लेन मोड। तो बेसिकली इसको ऑन करके आप जो कैमरे का वायरलेस फीचर है जैसे कि ब्लूटूथ, वाईफाई, इसको आप ऑफ कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे आपके कैमरा को आपके स्मार्टफोन या स्मार्ट डिवाइस पे कनेक्ट करने के लिए जो सारे सेटिंग्स है वो आपको यहाँ पे कुछ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप ब्लूटूथ पेयरिंग को ऑन या ऑफ कर सकते हो। आप यहाँ पे जो पेयर्ड डिवाइस है उसको देख सकते हो और यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्शन को ऑफ या ऑन कर सकते हो। यहाँ पे आप वाईफाई कनेक्शन को भी ऑफ या ऑन कर सकते हो। और यहाँ पे जो लास्ट ऑप्शन है सेंड वाइल ऑफ, यानी कि जब कैमरा ऑफ होगा तब भी जो ट्रांसफ़र है वो जारी रहेगा अगर आप इसको ऑन करके रखते हो तो। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है कनेक्ट टू पीसी। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपके कैमरा को अपना पीसी के साथ वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं और आपका इमेज को आपका पीसी में प्रोसेस कर सकते हैं। इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है वायरलेस ट्रांसमीटर डब्ल्यू टी सेवन। तो बेसिकली अगर आप डब्ल्यू टी सेवन निकॉन का वायरलेस ट्रांसमीटर यूज़ करते हैं तब आप उसका सेटिंग्स यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है कॉन्फर्मिटी मार्किंग। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप जो कॉन्फर्मिटी मार्किंग है या जो कैमरा का स्टैंडर्ड है वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। यहाँ पे इसके बाद जो है वो है बैटरी इन्फो। तो यहाँ पे आके आप बैटरी परसेंटेज या नंबर ऑफ शॉट्स या बैटरी एज, इस तरह से कुछ बैटरी का इंफॉर्मेशन आप देख पाएंगे। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है यूएसबी पावर डिलीवरी। तो अगर आप इसको इनेबल करके रखते हो तो जब आप आपके कैमरा को यूएसबी केबल से पीसी या लैपटॉप में कनेक्ट करोगे तब कैमरा उस लैपटॉप या पीसी से जो पावर है वो इनपुट करेगा और ये आपका जो बैटरी ड्रेन है वो कम होगा। यहाँ पे इसके बाद जो सेटिंग्स है वो है एनर्जी सेविंग फ़ोटो मोड। तो बेसिकली अगर आप इसको इनेबल करके रखते हो तो आपका जो शूटिंग डिस्प्ले है वो डिम हो जाएगा कैमरे का स्टैंड बाई टाइम एक्सपायर होने का 15 सेकेंड पहले। तो ये बेसिकली जो बैटरी के एनर्जी है वो सेव करता है। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है स्लॉट एम्प्टी रिलीज लॉक और इसके अंदर आपको दो ऑप्शंस देने को मिल रहा है। तो जो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है रिलीज लॉक्ड, अगर आप यहाँ पे सेट करके रखते हो जब आपके कैमरे में कोई भी मेमोरी कार्ड नहीं होगा तो तब आप शटर बटन को प्रेस करने पर भी शटर रिलीज नहीं होगा। और यहाँ पे जो सेकेंड ऑप्शन है इनेबल रिलीज़, तो अगर आप इसमें सेट करके रखते हो तो जब आपके कैमरा में कोई भी मेमोरी कार्ड नहीं होगा तब शटर बटन को प्रेस करने पर शटर रिलीज़ होगा पर कोई फ़ोटो नहीं उठेगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो है सेव लोड मेनू सेटिंग्स। तो बेसिकली यहाँ पे आके आप आपका कैमरा का करंट सारे मेनू सेटिंग्स को आपके मेमोरी कार्ड में सेव कर सकते हैं और यहाँ पे सिमिलर सेम मॉडल के कैमरा में उसको शेयर कर सकते हैं और उसको उस कैमरा में लोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो इसके बाद ऑप्शन है वो है रीसेट ऑल सेटिंग्स। तो यहाँ पे आके आप आपके कैमरा में सारे सेटिंग्स को रीसेट कर सकते हैं, पर यहाँ पे जो लैंग्वेज है और जो टाइम जोन है वो रीसेट नहीं होगा। और यहाँ पे इसका जो लास्ट ऑप्शन है फर्मवेयर वर्जन, तो यहाँ पे आके आप कैमरा का और लेंस का फर्मवेयर वर्जन को देख सकते हैं और अगर कोई नया फर्मवेयर वर्जन आता है तो आप यहाँ पे आके उसको अपडेट भी कर सकते हैं। तो कैसे आप आपके निकॉन के कैमरा में फर्मवेयर को अपडेट करेंगे उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाया था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे सेटअप मेनू के बाद आपको रिटच मेनू देखने को मिलता है और इसके अंदर भी आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलता है। तो बेसिकली रिटच मेनू के अंदर आप कैमरे के अंदर ही अपना रॉ या जेपैक फोटो को रिटच कर सकते हैं और इसको एडिट करके नया लुक्स दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है एन ई एफ रॉ प्रोसेसिंग, तो यहाँ पे आप रॉ इमेज को प्रोसेस करके उसको जेपैक में सेव कर सकते हैं।
यहाँ पे आप इमेज को ट्रिम कर सकते हैं, इमेज को आप रिसाइज कर सकते हैं। आपको यहाँ पे डी लाइटिंग का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है। आप कैमरा के अंदर ही रेड आई करेक्शन कर सकते हैं। आप यहाँ पे इमेज को स्ट्रेट कर सकते हैं, अगर वो स्ट्रेट नहीं है तो यहाँ पे आपको डिस्टॉर्शन कंट्रोल और पर्सपेक्टिव कंट्रोल का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पे इन सारे ऑप्शंस में से एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। मैं बेसिकली प्रोसेस करता हूँ पीसी में, तो मैं कभी भी इन सारे ऑप्शंस को यूज़ नहीं किया हूँ, पर अगर आप चाहे एक्सपेरिमेंट करना तो यहाँ पे आप इन सारे ऑप्शंस में से कर सकते हैं। तो यहाँ पे रिटच मेनू के बाद आपको सबसे लास्ट में माई मेनू या रिसेंट सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आके अगर आप चूज टैब पे आएंगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अगर आप इसको माई मेनू पे सेट करके रखते हैं तब आप यहाँ पे ऐड आइटम्स करके आप जो जो सेटिंग्स को फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं या जो सेटिंग्स को ज़्यादा यूज़ करते हैं उसको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे आके आप उसको इजीली एक्सेस कर पाएंगे। और अगर आप चूज टैब पे रिसेंट सेटिंग्स को सेव करके रखेंगे तो आपने जो जो सारे सेटिंग्स को रिसेंटली एक्सेस किए हैं वो आपको वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये आप आपके हिसाब से चूज़ करके रख सकते हैं। तो वीडियो यहाँ पे बहुत ही लंबा हो चुका है और वीडियो आपको कैसा लगा उसका फीडबैक्स नीचे कमेंट पे ज़रूर देना। अगर आपका कोई भी सवाल है आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। अगर आप चाहे तो मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में।